सभी को नमस्कार। सूरदास किस भक्ति भावना के पक्ष में थे? उदाहरण देकर सिद्ध कीजिए। आज हम इस प्रश्न पर चर्चा करेंगे। सूरदास सगुण भक्ति भावना के पक्ष में थे। उनकी गोपियाँ भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण की उपासिकाएँ थीं। वे श्री कृष्ण से अनन्य प्रेम करती थी। गोपियाँ अपने संबंध में कहती हैं कि अबला हम भौरी गुर चाटी ज्यों पागी। वे हारिल पक्षी का उदाहरण देती हुई कहती हैं कि हम हारिल लकड़ी के समान कृष्ण की सच्ची आराधिका हैं, अर्थात वे अपने हृदय में हर क्षण श्री कृष्ण को बसाए रहती हैं। सूरदास ने सगुण भक्ति में प्रेम की भावना को अनिवार्य माना है तथा उसकी मर्यादा का पालन करना भी अनिवार्य। निर्गुण उपासना या योग साधना की अवहेलना कड़वी ककड़ी कहकर करते हैं तो कभी उसे व्याधि यानी बीमारी कहकर के उसका विरोध करते हैं। इन सब तथ्यों से स्पष्ट है कि सूरदास सगुण भक्ति भावना के उपासक हैं।